तो आगे चलकर मैं tensura के Eastern Empire आर्क को एक्सप्लेन करने वाला हूँ, लेकिन Eastern Empire आर्क और उसके अंदर जो वॉर होती है उसको ठीक से समझने के लिए आपको ईस्टर्न एम्पायर के main villain Rudra slash Michael और साथ ही फेल्डवे के बैकग्राउंड के बारे में जानना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि ये लोग tensura के Eastern Empire और आगे आने वाले स्टोरी के अंदर बहुत बड़ा वाला रोल प्ले करते हैं। क्योंकि जब मैं tensura के लाइट नोवेल पढ़ रहा था तभी मैं भी कंफ्यूज हो गया था कि भाई ये रुद्रा कौन है, क्या माइकल और रुद्रा एक ही है क्या, और इन दोनों की स्टोरी के अंदर भाई फेल्डवे का क्या काम है। इसलिए भाई यहाँ पर इस वाली चीज को समझना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो देखो, जब गॉड ऑफ क्रिएशन वेल्डानावा हेवन और अर्थ को क्रिएट कर रहा था तब उसने great holy spirit of light का यूज करके सात सेराफिम्स या हम बोल सकते हैं सात Primordial Angels को बनाया था, जहाँ पर स्टार्टिंग में इन सात Primordial Angels का काम था कि उनको वेल्डनावा जो दुनिया बना रहा है उसको बनाने के लिए वेल्डनावा की मदद करना। जहाँ पर ये सात Primordial Angels जो रहते हैं उनको खुद वेल्डनावा नाम देता है, जिसके अंदर सबसे पहला वाला एंजल जो रहता है वो रहता है फेल्डवे। फेल्डवे जो रहता है वो सबसे पहला वाला सेराफिम रहता है जिसको कि वेल्डनावा ने क्रिएट करा था, और फेल्डवे को वेल्डनावा ने सबसे पहले क्रिएट करा था, तो यहाँ पर वो उसका डिसाइपल था। और यहाँ पर फेल्डवे वेल्डनावा का चेला होने के साथ ही सात Primordial Angels का लीडर भी था। हेवन और अर्थ क्रिएट होने के बाद में वेल्डनावा ने डिसाइड करा कि इन सात Primordial Angels को कोई अलग अलग टास्क देते हैं। लाइक यहाँ पर वेल्डनावा का वर्ल्ड क्रिएशन तो कंप्लीट हो चुका था, इसलिए यहाँ पर उसने डिसाइड करा कि इन सातों के सातों Primordial Angels को एक तरीके से अपने क्रिएशन को गार्ड करने का काम दे देते हैं। जहाँ पर सबसे पहले फेल्डवे को काम दिया गया था कि उसको वर्ल्ड थ्रेटिंग ड्रैगन यूआरएच के ऊपर अपनी नजर रखनी थी, लेकिन जब यूआरएच आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है तो ग्राई क्रिम्सन को सात Primordial Angels के साथ में मिलके उस वाले ड्रैगन को एक अलग डायमेंशन के अंदर सील करना पड़ता है, और उसके सील होने के बाद में फेल्डवे और बाकी तीन Primordial Angels को यूआरएच के सील को गार्ड करने का काम दिया जाता है। जहाँ पर सात Primordial Angels में से चार, जिसके अंदर पहला रहता है फेल्डवे, जलेरियो, ओबेरा और लास्ट में रहता है कॉर्नू, ये चारों के चारों अपने न्यू टास्क को पूरा करने के लिए लग जाते हैं। और बाकी बचे हुए तीन Primordial Angels डीनो, ग्रेशा और पीको, ये तीनों के तीनों उस वाले डायमेंशन को छोड़ देते हैं और वो अपर वर्ल्ड के अंदर आ जाते हैं, जहाँ पर इन तीनों का मेन टास्क था कि उनको ह्यूमन रेस के ऊपर अपनी नजर रखनी थी। इन तीनों का मेन टास्क था कि उनको ह्यूमन रेस को प्रोटेक्ट करना है। लेकिन जब सातों के सातों Primordial Angels अपने काम में बिजी होते हैं तभी क्या होता है कि किसी अननोन नेशन से टेररिस्ट आते हैं और वो वेल्डनावा और उसकी वाइफ लूसिया को मार देते हैं। और उसके बाद में भाई होना क्या था, डीनो को एकदम से गुस्सा आ जाता है और वो अपने अल्टीमेट स्किल का यूज करके उस वाले पूरे के पूरे नेशन को ही तबाह कर देता है। लेकिन भाई आखिर में यहाँ पर वेल्डनावा और उसकी वाइफ मारी गई, तो भाई उनसे बदला लेने के बाद भी भाई वेल्डनावा तो वापस नहीं आने वाला था। और उसके बाद में होना क्या था, डीनो और उसके साथ में जो दो Primordial Angels थे ये तीनों के तीनों फॉलन एंजल बन जाते हैं, क्योंकि अपने मास्टर के जाने के बाद में इन लोग के लाइफ का कोई पर्पस बचा नहीं था। लेकिन फिर भी वेल्डनावा ने इन लोग को जो टास्क देके रखा था वो उस वाले टास्क को पूरा कर रहे थे। लेकिन दूसरी साइड में जो फेल्डवे और बाकी के तीन Primordial Angels थे उनको हजारों सालों बाद पता चलता है कि भाई वेल्डनावा नहीं रहा है और वेल्डनावा के जाने के बाद में वो लोग बहुत टाइम तक अपर वर्ल्ड के अंदर वापस भी नहीं आ पाते हैं और इसीलिए ज्यादा टाइम उस वाले वर्ल्ड के अंदर स्पेंड करने की वजह से या हम बोल सकते हैं उस वाले वर्ल्ड के मैजिकल्स की वजह से अपना फर्स्ट एंजल फेल्डवे जो रहता है वो करप्ट हो जाता है और उसी के साथ के सारे के सारे एंजल्स भी जब करप्ट हो जाते हैं तभी बोला जाता है कि एक न्यू फैंटम रेस की शुरुआत हुई है, जहाँ पर इस फैंटम रेस का लीडर जो रहता है वो फेल्डवे रहता है और बाकी के तीन जो एंजल्स रहते हैं वो अपने आप को फैंटम कमांडर बोलते हैं। और यही से असली मुसीबत की शुरुआत होती है। जब वेल्डनावा मारा जाता है तो उसके बाद में फेल्डवे जो है वो काफी ज्यादा गुस्सा हो जाता है। उसको यहाँ पर गुस्सा आ रहा था क्योंकि उसके गैर हाजिरी में उसके मास्टर को मार दिया गया था और इसलिए वो वहां पर डिसाइड करता है कि वो पूरे के पूरे वर्ल्ड को चेंज कर देगा और वर्ल्ड को चेंज करने का उसका मतलब था कि वो पूरे के पूरे ह्यूमैनिटी को खत्म कर देगा और साथ ही साथ ही जितने सारे डेमी ह्यूमंस है उनको भी मार देगा। और वहां पर वो डिसाइड करता है कि उसने जिन लोगों को चूज करा है वही लोग इस वाले वर्ल्ड के अंदर रहना डिजर्व करते हैं और इसीलिए फेल्डवे जो रहता है वो वेल्डनावा को वापस लाने के लिए अपने काम को छोड़ देता है क्योंकि उसके मास्टर वेल्डनावा के जाने के बाद में भाई वो काफी ज्यादा अकेला फील कर रहा था। फेल्डवे ये सारी बातें सोच ही रहा था कि भाई उसके सामने माइकल आ जाता है। यहाँ पर माइकल जो रहता है वो वेल्डनावा की बस एक स्किल रहती है। माइकल नाम की ये जो स्किल रहती है वो वेल्डनावा ने रुद्रा को दी होती है, लेकिन वेल्डनावा के जाने के बाद में इस वाली स्किल की एक खुद की ईगो बन जाती है और इसलिए वो अपने ओरिजिनल मास्टर को वापस लाने के लिए कुछ भी करना चाहती थी। वेल्डनावा ने रुद्रा को जो स्किल दी थी माइकल वो काफी ज्यादा पावरफुल थी, इसलिए उसको ठीक से हैंडल करने के लिए रुद्रा को भाई बार बार reincarnate होना पड़ता था और इसी reincarnation के चक्कर में भाई उसकी जो स्किल थी माइकल उसका खुद का एक ईगो डेवलप हो जाता है और इसी ईगो के चक्कर में और अपने ओरिजिनल मास्टर को वापस लाने के चक्कर में ये जो स्किल रहती है वो रुद्रा के बॉडी के ऊपर अपना फुल कंट्रोल कर लेती है, क्योंकि यहाँ पर रुद्रा बार बार reincarnate हो रहा था तो यहाँ पर उसकी जो स्किल थी उसका भी हर बार ईगो बढ़ता जा रहा था, उसके अंदर एक नई पर्सनैलिटी आ रही थी और अपने मास्टर को वापस कैसे लाया जाए इसलिए ये जो स्किल रहती है वो फेल्डवे के पास में जाती है, जहाँ पर फेल्डवे जो रहता है वो भाई इस वाले स्किल को माइकल नाम देता है और इसी के चक्कर में इस वाले स्किल की एक अलग ही पर्सनैलिटी बन जाती है। और आगे चलकर ऐसा टाइम आता है कि भाई रुद्रा के बॉडी के अंदर रुद्रा नहीं रहता, वो पूरा का पूरा माइकल बन जाता है। और जब रुद्रा पूरी तरीके से डिसअपेयर हो जाता है तो उसके बाद में ये जो स्किल रहती है वो काइंड ऑफ फेल्डवे के पास में चली जाती है। लाइक यहाँ पर माइकल और फेल्डवे का एक ही मोटिव था कि उनको कैसे भी करके वेल्डनावा को वापस लाना था, इसलिए वो यहाँ पर डिसाइड करते हैं कि वो सबसे पहले वेल्डनावा के पूरे के पूरे क्रिएशंस के ऊपर अपना कब्जा करेंगे। यहाँ पर उनको लगता है कि अगर वो वेल्डनावा के क्रिएशंस को ही डिस्ट्रॉय कर देंगे तो उसके बाद में वेल्डनावा अपने आप ही वापस आ जाएगा। यहाँ पर रुद्रा का ड्रीम था कि उसको एक परफेक्ट वर्ल्ड बनाना है, लेकिन भाई अपने स्किल के चलते उसको बार बार reincarnate होना पड़ता था और इसी बार बार reincarnation के चक्कर में उसकी जो सोल रहती है वो अलग अलग टाइमलाइन।
के अंदर सेपरेट होना शुरू हो जाती है। और एक टाइम ऐसा आता है कि उसकी जो सोल है वो एकदम से खत्म ही हो जाती है, तभी माइकल उसकी बॉडी के ऊपर अपना पूरा कब्जा कर लेता है। जहाँ पर भाई जब रुद्रा ईस्टर्न एम्पायर का रूलर हुआ करता था, तब उसके मोटिव भाई काफ़ी ज़्यादा अच्छे हुआ करते थे। लेकिन जब माइकल ने उसके बॉडी के ऊपर कब्जा कर लिया तो भाई ईस्टर्न एम्पायर पूरे के पूरे ह्यूमैनिटी, डेमी ह्यूमंस और साथ ही भाई मॉन्स्टर को तक खत्म करने के पीछे लग जाता है। और फेल्डवे और माइकल के क्या क्या प्लान्स रहते हैं, यही हमको भाई ईस्टर्न एम्पायर आर्क के अंदर देखने को मिलता है। जहाँ पर इस वाले आर्क के अंदर ईस्टर्न एम्पायर जो रहता है वो रिमुरु के कंट्री के ऊपर अटैक कर देता है और ये जो वॉर रहता है उसके अंदर हमको बहुत सारी फाइट देखने को मिलती है। इस वाले वॉर के अंदर रिमुरु की न्यू डीमंस की आर्मी, साथ ही रिमुरु के टीम में ज्वाइन करे हुए तीन न्यू प्राइमोर्डियल डीमंस कैसे फाइट करते हैं। और इस वाले वॉर के अंदर डियाब्लो भी एक टाइप से रैम्पेज के ऊपर चला जाता है। और मेनली भाई इस वाले आर्क की dungeon के अंदर की फाइट्स मुझे काफी ज्यादा पसंद आई थी, जहाँ पर भाई सबसे ज्यादा बैडएस तो अपना zegion था। तो इस वाले वीडियो के बाद में मैं ईस्टर्न एम्पायर आर्क को एक्सप्लेन करने वाला हूँ, तो अगर आगे आने वाली वीडियोस को मिस नहीं करना चाहते हो तो फटाफट से इस वाले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो चलो गाइज आज के इस वीडियो के लिए बस इतना ही। मैं मिलता हूँ आपको आगे आने वाली किसी वीडियो के अंदर, तब तक के लिए सायोनारा।